भगवान गणेश की मूर्ति को विसर्जित करने के पीछे कई मान्यताएँ हैं। एक मान्यता के मुताबिक, जब वेद व्यास जी ने महाभारत लिखने के लिए भगवान गणेश से कहा था, तब उन्होंने दस दिनों तक बिना रुके महाभारत सुनाया था। दस दिनों के बाद जब वेद व्यास जी ने देखा कि गणेश जी का तापमान बढ़ गया है, तब उन्होंने उन्हें तालाब में स्नान करवाया था। तभी से गणेश विसर्जन की पर एक और मान्यता के मुताबिक, भगवान गणेश ने अपने भाई कार्तिकेय के यहाँ कुछ दिनों के लिए ठहरने के बाद, वहाँ से अपने धाम के लिए विदा हुए थे। इस दौरान भगवान कार्तिकेय और वहाँ के सभी लोगों ने गणेश जी को अगले साल फिर आने का न्योता। महाराष्ट्र में गणेश उत्सव की शुरुआत बाल गंगाधर तिलक ने की थी। उन्होंने ये परंपरा अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ देश को एकजुट करने के लिए शुरू की थी। और चार, गणेश विसर्जन से जुड़ी कुछ और बातें। गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणेश की मूर्ति की स्थापना की जाती है और अनंत चतुर्दशी के दिन उनका विसर्जन किया जाता है। जल में विसर्जन होने से भगवान गणेश का साकार रूप निराकार हो जाता है।